जिन लोगों को भगवान के अनुभूति के बारे में जरा भी शंका हो, उन्हें भारत के संतों और आध्यात्मिक गुरुओं को पढ़ना या सुनना चाहिए। उन्हीं में एक थे भारत के महान संत, आध्यात्मिक गुरु और विचारक रामकृष्ण परमहंस, जो मां काली के परम भक्त थे। ऐसा माना जाता है कि मां काली उनको साक्षात दर्शन देती थी। मां काली को वे भोजन कराते थे, उनसे बातें करते थे। कोई कार्य करने से पहले मां काली से पूछते थे। उनका काली के प्रति मां का भाव था और वे पुत्र के भांति मां का सेवा करते थे। भले ही आप रामकृष्ण परमहंस के बारे में बहुत कम जानते हो या नहीं जानते हो, लेकिन स्वामी विवेकानंद को तो बहुत अच्छी तरह से जानते होंगे या उनके बारे में पढ़े होंगे। अगर आप स्वामी विवेकानंद को जानते हैं तो ये भी जान लीजिए, स्वामी रामकृष्ण परमहंस ही स्वामी विवेकानंद के आध्यात्मिक गुरु थे और स्वामी विवेकानंद, जिनका वास्तविक नाम नरेंद्र था, रामकृष्ण परमहंस के प्रिय शिष्य थे। वैसे तो स्वामी विवेकानंद और स्वामी रामकृष्ण के कई किस्से कहानियां मौजूद हैं। उन्हीं में से एक कहानी है कि जब स्वामी विवेकानंद ने स्वामी रामकृष्ण से पूछे कि ईश्वर होते हैं या ईश्वर के दर्शन हो सकते हैं, तब स्वामी रामकृष्ण ने कहा, क्यों नहीं, अवश्य होते हैं। तब स्वामी विवेकानंद ने कहा, आप दर्शन करा सकते हैं। इस पर स्वामी रामकृष्ण बोले, मुझे देख लो। तब विवेकानंद संशय में पड़ गए और यकीन न होने का भाव प्रकट किया। तब स्वामी रामकृष्ण ने विवेकानंद के सीने पर अपना पैर रख दिया। उसके बाद विवेकानंद कई घंटों तक अचेतन अवस्था में पड़े रहे। उस दौरान उन्हें जो दर्शन हुआ, उसके बाद उन्हें विश्वास हो गया कि ईश्वर होते हैं। तभी से स्वामी विवेकानंद स्वामी रामकृष्ण के सभी शिष्यों में से अत्याधिक प्रिय शिष्य हो गए। स्वामी रामकृष्ण परमहंस की और किस्से कहानियां आप सुनेंगे इस चैनल पर, लेकिन आज हम आपको बताएंगे स्वामी रामकृष्ण परमहंस के जीवनी के बारे में। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, लोगों में शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दें। रामकृष्ण परमहंस भारत के एक महान संत, आध्यात्मिक गुरु और विचारक थे। उन्होंने सभी धर्मों की एकता पर जोर दिया। उन्हें बचपन से ही विश्वास था कि ईश्वर के दर्शन होते हैं, अतः ईश्वर के प्राप्ति के लिए उन्होंने कठोर साधन और भक्ति का जीवन बिताया। स्वामी रामकृष्ण मानवता के पुजारी थे। साधना के फलस्वरूप वह इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि संसार के सभी धर्म सच्चे हैं और उनमें कोई भिन्नता नहीं। वे ईश्वर तक पहुंचने के मात्र भिन्न भिन्न साधन है। संत रामकृष्ण परमहंस का जन्म 18 फरवरी 1836 को बंगाल प्रांत स्थित कमारपुकुर ग्राम में हुआ था। उनके बचपन का नाम गदाधर था। पिताजी के नाम खुद्दीराम और माता के नाम चंद्रा देवी था। उनके भक्तों के अनुसार रामकृष्ण के माता पिता को उनके जन्म से पहले ही अलौकिक घटनाओं और दृश्यों का अनुभव हुआ था। गया में उनके पिता खुदीराम ने एक स्वप्न देखा था, जिसमें उन्होंने देखा कि भगवान गदाधर यानी कि विष्णु के अवतार ने उनसे कहा कि वे उनके पुत्र के रूप में जन्म लेंगे। उनकी माता चंद्रमणि देवी को भी ऐसा एक अनुभव हुआ था। उन्होंने शिव मंदिर में अपने गर्भ में रोशनी प्रवेश करते हुए देखा। बाल्य अवस्था में गदाधर सरल और मंत्र मुग्ध मुस्कान, जो कोई भी उनको देखता वे सम्मोहित हो जाता। जब गदाधर की उम्र सात साल की हुई तो उनके सिर से पिता का साया उठ गया। ऐसी विपरीत परिस्थिति में पूरे परिवार का भरण पोषण कठिन होता चला गया। आर्थिक कठिनाइयां आई। बालक गदाधर का साहस कम नहीं हुआ। इनके बड़े भाई रामकुमार चट्टोपाध्याय कलकत्ता, जो कि अब कोलकाता के नाम से जाना जाता है, वहां पर एक पाठशाला में संचालक थे। वे गदाधर को अपने साथ कोलकाता ले गए। रामकृष्ण का अंतर्मन अत्यंत निश्चल, सहज और विनयशील थे। संकीर्णताओं से वे बहुत दूर रहते थे। अपने कार्य में हमेशा वो तल्लीन रहते थे। कठिन प्रयासों के बाद भी रामकृष्ण का मन पठन पाठन में नहीं लग पाया। 1855 में रामकृष्ण परमहंस के बड़े भाई रामकुमार चट्टोपाध्याय को दक्षिणेश्वर काली मंदिर के मुख्य पुजारी के रूप में नियुक्ति किया गया, जो मंदिर रानी रासमणि द्वारा बनवाया गया था। रामकृष्ण और उनके भांजे हृदय रामकुमार की सहायता करते थे। रामकृष्ण को देवी प्रतिमा को सजाने का दायित्व दिया गया। 1856 में रामकुमार के मृत्यु के पश्चात रामकृष्ण को काली मंदिर में पुरोहित के तौर पर नियुक्त किया गया। रामकुमार की मृत्यु के बाद श्री रामकृष्ण ज्यादा ध्यान मग्न रहने लगे। वे काली माता के मूर्ति को अपनी माता और ब्रह्मांड की माता के रूप में देखने लगे। कहा जाता है कि श्री रामकृष्ण को काली माता के दर्शन ब्रह्मांड की माता के रूप में हुआ। रामकृष्ण इसके वर्णन करते हुए कहते हैं, घर, द्वार, मंदिर और सब कुछ अदृश्य हो गया, जैसे कहीं कुछ भी नहीं था, और मैंने एक अत्यंत तीरविहीन आलोक सागर का दर्शन देखा। यह चेतना का सागर था। जिस दिशा में भी मैंने दूर दूर तक जहां भी देखा, बस उज्जवल लहरें दिखाई दे रही थी, जो एक के बाद एक मेरी तरफ आ रही थी। इस घटना के बाद अफवाह फैल गई कि दक्षिणेश्वर में आध्यात्मिक साधना के कारण रामकृष्ण का मानसिक संतुलन खराब हो गया था। रामकृष्ण की माता और उनके बड़े भाई रामेश्वर रामकृष्ण का विवाह कराने का निर्णय लिया।
उनका यह मानना था कि शादी होने पर गदाधर का मानसिक संतुलन ठीक हो जाएगा। शादी के बाद आए जिम्मेवारियों के कारण उनका ध्यान आध्यात्मिक साधना से हट जाएगा। विवाह की बात सुनकर रामकृष्ण ने खुद उन्होंने यह कहा कि वे उनके लिए कन्या जयराम बाटी गांव में रामचंद्र मुखर्जी के घर पा सकते हैं, जो कि रामकृष्ण परमहंस के गांव कमार पुकुर से तीन मील दूर उत्तर और पूरब की दिशा में था। अठारह सौ सत्तावन में पांच वर्ष की शारदा मणि मुखोपाध्याय और तेईस वर्ष के रामकृष्ण का विवाह संपन्न हुआ। विवाह के बाद शारदा अपने घर यानी कि जयराम बाटी में ही रहती थी और 18 वर्ष होने के बाद वे रामकृष्ण के पास दक्षिणेश्वर में रहने लगी। रामकृष्ण तब सन्यासी का जीवन जीते थे। कालांतर में बड़े भाई भी चले गए। इस घटना से वे व्यथित हुए। संसार की अनित्यता को देखकर उनके मन में वैराग का उदय हुआ। अंदर से मन ना करते हुए भी श्री रामकृष्ण मंदिर की पूजा और अर्चना करने लगे। दक्षिणेश्वर स्थित पंचवटी में वे ध्यान मग्न रहने लगे। ईश्वर दर्शन के लिए वे व्याकुल हो जाते। लोग उन्हें पागल समझने लगे। इसके बाद भैरवी ब्राह्मणी का दक्षिणेश्वर में आगमन हुआ। उन्होंने उन्हें तंत्र की शिक्षा दी। मधुर भाव का आस्थावन करते हुए श्री रामकृष्ण ने श्री कृष्ण का दर्शन किया। उन्होंने तोतापुरी महाराज से अद्वैत वेदांत की शिक्षा ली और जीवन मुक्त की अवस्था को प्राप्त किया। संन्यास ग्रहण करने के बाद उनका नया नाम हुआ श्री रामकृष्ण परमहंस।